Hello students, welcome to my YouTube channel online learning. आज हम इस video में देखेंगे कुछ ज़रूरी न्यूज़ जो आज के पेपर में आया हुआ है और इसे आपको जानना क्यों ज़रूरी है, ये हम इस video में देखेंगे। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये कोर्स जो चीज़ें हैं ये बी पॉलिटेक्निक फार्मेसी से रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए है। यहाँ पे आप देखेंगे कि CSVTU Bhilai जो यूनिवर्सिटी है, जो आप लोग जो भी इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक और फार्मेसी कॉलेज के लिए एडमिशन लेंगे उसमें, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑनलाइन वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया जाता है। और अभी नया नया चीज़ देखेंगे कि यहाँ पे अब प्रतियोगिता परीक्षा की भी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, जो कि पाँच सितंबर से यहाँ क्लास शुरू हुई है, जो कि बीस सितंबर तक चलेगी। फर्स्ट शिफ्ट की यह क्लास साढ़े पाँच से सात बजे तक ली जाती है, जो छत्तीसगढ़ विषय पर फोकस है। वही सात से बीस सितंबर तक शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक एप्टीट्यूड और रीजनिंग विषय की क्लास ली जा रही है। छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय भिलाई के CSVTU 3 विभाग के द्वारा ऑनलाइन क्लास संचालित की जा रही है। अब यहाँ देखेंगे इंडस्ट्री की ज़रूरतों के मुताबिक छात्रों में स्किल डेवलपमेंट कराना तथा वर्तमान में नियोक्ता कंपनी की मांग मांग के आधार पर उन्हें तैयार करने के लिए इन प्रोग्राम के मुख्य उद्देश्य है। इन छात्रों को न केवल अपने हुनर निखारने का अवसर मिल रहा है, वहीं उनकी आजीविका के लिए रोजगार प्राप्त भी हो रहा है। युवाओं को युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने की दिशा में विश्वविद्यालय निरंतर प्रयान प्रयत्नशील प्रयासशील रहा है। CSVTU के स्किल डेवलपमेंट कोर्स के बाद वहाँ वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम में छात्रों ने रुझान दिखाई। अब ऑटो कैड आज छात्रों का पसंदीदा कोर्स बना है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारी यूनिवर्सिटी है CSVTU, वो skill development course, vocational training course वगैरह करवाती हैं, जो कि आपकी कैंपस प्लेसमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। तो जो भी इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने जा रहे हैं, वो स्टूडेंट्स जान लीजिए कि CSVTU ये सारे कोर्स कराती है। आगे चल के आप भी इस कोर्स में हिस्सा ले सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अभी जो इंजीनियरिंग के में पढ़ने के लिए जा रहे हैं पॉलिटेक्निक के लिए, उन्हें ये बात जानना चाहिए। इसीलिए मैंने आज ये न्यूज़ आप लोगों तक शेयर किया। और नई चीज़ ये है कि अब प्रतियोगिता परीक्षा जैसे कि CGPSC, cgvyapam द्वारा जो एग्ज़ाम कराया जाता है, उसके लिए भी ऑनलाइन क्लासेस फ्री में चलाई जा रही है। ये भी आपने देखा। तो ये CSVTU का बहुत अच्छा पहल है, बहुत ही अच्छा चीज़ ये कर रही हैं, जो आगे चल के आप लोगों के भी काम आएगा, जो आप भी इंजीनियरिंग, फार्मेसी, पॉलिटेक्निक का कोर्स करने के लिए जा रहे हैं इस यूनिवर्सिटी से। अब दूसरा न्यूज़ हम देखते हैं। हम ये सब जानते हैं तेरह सितंबर को है नीट का परीक्षा। तो नीट के लिए राजधानी में बनाए गए हैं टोटल थर्टी थ्री केंद्र। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे सिर्फ रायपुर में ही one two five double zero परीक्षार्थी शामिल होंगे। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि आपको घोषणा पत्र अपने एडमिट कार्ड के साथ लेके आना है, डिक्लेरेशन फॉर्म, जो कि ज़रूरी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नीट के लिए थर्टी थ्री परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें कौन कौन सा स्कूल है ये हम एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा। Krishna public school Dunda, Maharshi Vidya Mandir Tatibandh, Holy Cross senior secondary school Mowa, Krishna public school Sarona, Krishna public school Naya Raipur, DPS Kendriya Vidyalaya क्रमांक एवं डब्ल्यूआरएस कॉलोनी केंद्रीय विद्यालय क्रमांक दो, DD Nagar, Saint Joseph school, Holy Cross education academy, civil line, Brighton international school, N H Goyal world school, Rayan international school, Gyan Ganga Vidhan Sabha road, Adarsh school Mowa, Raipur institute of technology Kanger valley, Monet DPS, MGM, the gate the great Indian school, Shri Gujarati English medium school, BSS Pravanand academy, Dronacharya public school, Shri Shankaracharya institute of professional management technology, Holy Cross higher secondary school pension Bara, Boycon school, NIT Raipur, Vidhan Vidya Mandir, Adarsh Vidyalaya Devendra Nagar, MGM, MM school, ये सब स्कूल शामिल है जो कि रायपुर में सेंटर बनाए गए हैं नीट के एग्ज़ाम के लिए, जो कि तेरह सितंबर को होना है। इसमें ध्यान रखेंगे कि आपको डिक्लेरेशन फॉर्म भर के ज़रूर लाना है, नहीं तो आपको एग्ज़ाम हॉल में एंट्री नहीं मिलेगी। अब ये देखते हैं कल कल हमने देखा कि बीई के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग शुरू हुई, तो यहाँ पे अभी बताया जा रहा है कि total one two zero two one seats में थर्टी थ्री कॉलेज के लिए प्रवेश दिया जाना था, जिसमें अभी कल फोर सिक्सटी वन ही रजिस्ट्रेशन हुए हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पे आप जानेंगे फिर से डेट की, ये जो दस तारीख से शुरू हुई है ये उन्नीस सितंबर तक चलेगी। उधर नक्सल क्षेत्रों में पॉलिटेक्निक कॉलेजों के लिए भी काउंसलिंग की प्रक्रिया गुरुवार से शुरू हुई है। इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक काउंसलिंग के लिए संचालित टेक्निकल डीटीई की तैयारी पूरी तरह है। पुनः ग्यारह बजे से डीटी की वेबसाइट पे चालू हो गया था। यह बारहवीं की परीक्षा के उत्तीर्ण से लिया जाएगा प्राप्त अंक से, इंजीनियरिंग में और पॉलिटेक्निक में दसवीं से, ये आप सब जानते हैं। बस अभी ये जान लीजिए कि कल तक अभी फोर सिक्सटी वन रजिस्ट्रेशन हुए हैं और इसका लास्ट डेट उन्नीस सितंबर है। अब ये न्यूज़ है I M I M Raipur, जो कि आपका सेज बहार में है, वहाँ पे अगले साल से epg course शुरू होने जा रहा है, पोस्ट ग्रेजुएट epg course, जो कि जनवरी 2021 से शुरू किया जाएगा। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है जो दिसंबर तक चलेगी। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, और यहाँ जाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है छात्र मुख्य सत्रों में नौ नौ सौ घंटे का शिक्षा सामग्री शामिल है। पाठ्यक्रम के संबंधित इस पर कॉल या फिर इस पे ईमेल आईडी पे मेल करके आप पूछ सकते हैं। और देखेंगे ये साढ़े तीन महीने का छः सत्रों में एक वन ज़ीरो टू ज़ीरो पाठ्यक्रम में अंतत है।
ठीक है, तो यहाँ दो साल की ईपीजी विभिन्न विभिन्न समान प्रबंध सिद्धांतों, सॉफ्ट स्किल और विश्लेषण तरीकों के मिश्रण प्रदान करता है। तो ये न्यूज़ आप देख सकते हैं कि ये नया नया चीज़ है जो कि iimraipur में स्टार्ट होने जा रहा है epg course। अब ये लास्ट न्यूज़ है वीवी वीवी यानी रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में आप देख सकते हैं पच्चीस तारीख से एग्ज़ाम्स कंडक्ट होंगे जो फाइनल ईयर के रुके हुए हैं, जो कि ओपन बुक सिस्टम से होगा। हम सब जानते हैं ओपन बुक सिस्टम क्या है। आपको क्वेश्चंस भेजे जाएंगे और आपको मेल के थ्रू या पोस्ट के थ्रू क्वेश्चन को लिख के भेजना होगा, ये तरीका है। तो यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए लिखा हुआ है पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में पच्चीस सितंबर से होगी परीक्षा, लगातार अठारह दिन तक चलेगी। राज्य सरकार के निर्देश अनुसार परीक्षा तिथि घोषित करने के साथ ही स्टूडेंट को तैयारी के लिए पर्याप्त समय दिया जाएगा। विस्तृत दिशा निर्देश रवि प्रबंधक द्वारा शुक्रवार को जारी किए जा सकते हैं। आज हो सकता है टाइम टेबल जारी हो जाए, लेकिन अभी हमें ये तो डेट पता चल चुकी कि पच्चीस तारीख से एग्ज़ाम है। जो भी कर रहे हैं वो ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं कि बिलासपुर विश्वविद्यालय में भी लिखा गया है कि यहाँ पे सोलह सितंबर से शुरू होगी और यहीं पे लिखा है दुर्ग विश्वविद्यालय में चौदह सितंबर से शुरू होगी परीक्षाएं। तो फाइनल ईयर का एग्ज़ाम जो भी स्टूडेंट्स इन यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं उनको ये बात अब पता चल चुकी होगी। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में पच्चीस से है, दुर्ग यूनिवर्सिटी में चौदह से है और बिलासपुर यूनिवर्सिटी में सोलह तारीख से है। ये आज की न्यूज़ रिपोर्ट है जो आपको जानना ज़रूरी था, इसीलिए मैंने इस वीडियो में आप लोगों को ये सारी चीज़ें बताई। तो आई होप आप इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया वो आप लोगों के लिए helpful रहा होगा। तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल online learning को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.